एपिसोड नाइन की स्टार्टिंग होती है और नियान कहती है, मैंने जो भी कहा सच कहा, मैं तुम्हारी वाइफ हूँ और तुम इस बात से मना नहीं कर सकते। और ये सारा काम मिस जो का है, मैंने कुछ नहीं किया। या फिर तुम सच्चाई छुपाना चाहते हो? क्या तुम्हारा कोई सीक्रेट प्लान था जिसमें तुम मिस जो से शादी कर लो और कुछ दिनों बाद मुझसे डाइवोर्स ले लो और किसी को पता भी नहीं चलेगा, है ना? फिर जिन्यू नियान का मुंह पकड़ता है और फिर कहता है, दो साल बाद तुम्हारी जुबान और तेज हो जाएगी। फिर नियान कहती है, मेरी चापलूसी करने के लिए thank you boss you, आज मैं जहाँ हूँ वहाँ मैं पहुँच सकती हूँ, ऐसा इसलिए है क्योंकि आपने मुझे सबक सिखाया है। फिर नियान जिनियो को किस करती है और फिर कहती है, और ये आपका रिवॉर्ड। फिर जिनियो कुछ समझ में नहीं आता और वो नियान का हाथ पकड़ लेता है और फिर कहता है, जब हम वापस जाएंगे तो तुम अच्छे से बिहेव करोगी, याद रखना मैं आज जहाँ था वहाँ वापस जा सकता हूँ क्योंकि मैं एक ऐसा इंसान नहीं हूँ जिसके साथ खिलवाड़ किया जाए। इसके बाद मिस्टर जो कहते हैं, मेरी पोती में कोई भी एबिलिटीज नहीं है, हाँ बस वो शार्प शूटर है, बस मैं उससे गन छुपा छुपा के रखता हूँ। फिर जिनियो कहता है, नियान गुओ को ये सब नहीं आता, मिस जो मुझे माफ़ कीजिएगा पर आप नियान गुओ को ये सिखाएंगी। फिर नियान कहती है, आपको मुसीबत में डालने के लिए सॉरी मिस जो। और फिर वो सोचती है, मुझे शूटिंग करना नहीं आता, ये तो काफ़ी नॉर्मल बात है, और मिस जो की तारीफ करने से वो बिगड़ जाएंगी। फिर मिस जो कहती है, हाँ ठीक है। फिर जिन्यू कहता है, मिस्टर जो चलिए पहले जैसे गेम खेलते हैं। फिर मिस्टर जो कहते हैं, अरे वाह चलिए चलिए। इसके बाद मिस जो नियान को देखती है और फिर कहती है, अगर मैं तुम्हारी जगह होती तो अब तक अबॉर्शन करा लेती और उससे डाइवोर्स ले लेती। तुम मिस सोसाइटी की कुछ ज़्यादा ही परवाह कर रही हो और तुम बॉस you के लायक नहीं हो। अगर तुम्हें पैसे चाहिए तो तुम जितने चाहे उतने पैसे मुझसे मांग सकती हो। फिर नियान सोचती है, क्या ये मैरी सू का पुनर्जन्म है? क्या ये मुझे मारना चाहती है? लोगों को अगर सच्चाई पता नहीं होगी तो वो कह सकते हैं कि मैंने किसी का मर्डर किया हुआ है। फिर मिस जो कहती है, क्या हुआ, क्या तुम सेटिस्फाई नहीं हो? नियान गुओ, मैंने तुम जैसी बहुत सी औरतें देखी हैं, अगर बॉस you आज यहाँ नहीं होते तो मैं तुम्हारे लिए चीजें मुश्किल बना देती। फिर नियान कहती है, वैसे मिस जो मुझे बहुत ज्यादा जानने की इच्छा है कि आप क्या करना चाहती हैं। फिर मिस जो कहती है, मैं किसी को कह के तुम्हें फुड़वा दूंगी, वैसे तुम्हें आदमी पसंद है ना, मैं तुम्हें उनसे खेलने दूंगी। फिर नियान कहती है, वैसे मेरी राय ये है कि आप एक आदमी देख लो, वैसे अपने गुस्सैल चेहरे को तो देखिए, आपको देख के समझ में आ रहा है कि आपको आदमियों की काफी जरूरत है। फिर मिस जो को और गुस्सा आता है और वो कहती है, तुम तो मरोगी। फिर जो नियान पे हाथ उठाती है और नियान कहती है, अच्छा ठीक है कि आप मुश्किल से अपने आप को शांत रख सकती हैं, आप मुझे मार सकती हो पर मैं आप पे केस कर दूंगी। आखिरकार चेहरे पे निशान एक ठोस सबूत है। फिर जो रुक जाती है और नियान कहती है, क्या हुआ, आप डर गई क्या? फिर जो सोचती है, मैं अपने परिवार का नाम बदनाम नहीं कर सकती और ना ही बॉस you के सामने अपनी इमेज गिरा सकती हूँ। फिर वो कहती है, नियान गुओ बहुत बुरी हो तुम। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। comment में बताइए आपको ये एपिसोड कैसा लगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। अगला एपिसोड बहुत जल्द आएगा।